आज हम बनाने वाले हैं मावा यानी कि khoya की recipe. जिस मावा को बनने में घंटों लग जाते हैं, आज हम उसे बिना गैस जलाए और बिना दूध के सिर्फ दो मिनट में बनाने वाले हैं। Hello everyone, you are welcome in my YouTube channel LatestRecipes@Sonam. चलिए चलते हैं recipe की ओर। हमने यहाँ पे लिया है एक कटोरी milk powder, साथ ही हमने ले लिया है एक कटोरी में आधा दूध और आधी मलाई। आप यहाँ पे किसी भी ब्रांड का milk powder यूज कर सकते हो, लेकिन जितना milk powder लें उतनी ही हमें मलाई और दूध लेनी है। milk powder को हम एक बर्तन में डालेंगे, साथ ही हम इसमें मलाई और दूध भी डाल देंगे। इन तीनों इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। इन्हें आपस में मिक्स करना बहुत ही आसान होता है क्योंकि milk powder थोड़ा सा मोटा होता है, जो बारीक होता है उसे मिलाने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है क्योंकि उसमें लम्स आ जाते हैं। जैसे ही ये आपस में मिक्स हो जाएंगे, हम इसको करीब तीन मिनट के लिए अच्छी तरह से फेंट लेंगे। फेंटते हुए ये एकदम चिकना हो जाएगा क्योंकि हमने इसमें मलाई का इस्तेमाल किया है। ये देखिए, ये एकदम मावे की फॉर्म में आ गया है। मार्केट में हलवाई जिस मावे का इस्तेमाल करते हैं वो यही मावा होता है। ये देखिए, एकदम दानेदार हमारा मावा बनके तैयार हो गया है। इसे हम एक कटोरी में निकाल लेंगे। भागदौड़ भरी ज़िंदगी में जब घंटों के लिए टाइम नहीं हो तो आप इस तरह से मावा बनाकर कोई भी स्वीट्स बना सकते हो। इस तरह से बनी गई मावा की मिठाइयाँ भी टेस्ट में नेचुरल मावे वाली ही होती हैं, क्योंकि मार्केट में हलवाई भी इसी मावे का इस्तेमाल करते हैं। ये देखिए, मावा एकदम बनके तैयार हो गया है। इसे हम करीब दो घंटे के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख देंगे। बिल्कुल नेचुरल मावे वाला इसमें टेस्ट होता है और वही इसमें बनने के बाद में खुशबू आ रही है। दो घंटे हो गए हैं और मावा हमारा अच्छी तरह एकदम सेट हो गया है। देखिए, बाउल को उल्टा करने पर भी मावा बिल्कुल नहीं निकल रहा है, मतलब ये एकदम परफेक्ट बना है। इसको हम इस तरह से स्पून से एक बाउल में निकाल लेंगे। अब ये मावा कोई भी स्वीट्स बनाने के लिए तैयार है। अगर आपको मेरी video पसंद आई हो तो प्लीज़ video को Like kren, share kren, साथ ही LatestRecipes@Sonam channel को subscribe करना ना भूलें। Thank you for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट video में एक और नई recipe के साथ में।